किडनी स्टोन हमारे शरीर में किडनी बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है। किडनी शरीर से विषैले पदार्थों को बाहर निकालती है। किडनी में पथरी होना एक गंभीर बीमारी है। इसे गुर्दे की पथरी, रीनल कैल्कुली, नेफ्रोलिथियासिस और यूरोलिथियासिस भी कहा जाता है। किडनी के अंदर मिनरल्स और साल्ट के जमा होने के कारण कठोर सिस्ट जमा हो जाते हैं, जिसे किडनी की पथरी कहा जाता है। हमारा खान पान, भारी शारीरिक वजन, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां और कुछ दवाएं व सप्लीमेंट के कारण किडनी स्टोन की समस्या होती है। किडनी स्टोन शरीर में मूत्र पथ के किसी भाग को प्रभावित कर सकता है। इसमें किडनी से लेकर ब्लैडर तक सभी हिस्से शामिल हैं। यूरिन जब काॅन्सेंट्रेड हो जाता है तो वह मिनरल्स को क्रिस्टलाइज होकर इकट्ठा होने में मदद करता है। किडनी स्टोन के लक्षण। जब तक किडनी में मौजूद पथरी इधर-उधर नहीं घूमती है या फिर मूत्रवाहिनी में प्रवाहित नहीं होती है, तब तक किडनी स्टोन के लक्षण नहीं दिखाई देते हैं। मूत्रवाहिनियां किडनी और ब्लैडर को आपस में जोड़ती हैं। अगर पथरी मूत्रवाहिनी में आ जाती है तो यह पेशाब के बहाव को रोकती है। इससे किडनी में सूजन आ जाती है। साथ ही मूत्रवाहिनी में ऐंठन महसूस होने लगती है। यह काफी दर्दनाक स्थिति होती है। पसलियों के नीचे, बाजू और पीठ में तेज दर्द होना, पेट की निचले हिस्से और कमर तक दर्द, लहर के रूप में दर्द आना और दर्द की तीव्रता में उतार चढ़ाव होना, पेशाब करते समय दर्द या जलन महसूस होना।